Hello student, welcome back to my YouTube channel Anu tech education. आज हम लोग बात करने वाले हैं वॉइस के बारे में, है ना। अभी हमने पिछले पिछली क्लास में हम लोगों ने सारे मॉडल वर्ब की एक्टिव पैसिव वॉइस को देखा था और बहुत इंपॉर्टेंट हमने सारे ही क्वेश्चन आंसर वहाँ पे सॉल्व किए थे। वही क्वेश्चन किया था जो प्रीवियस ईयर में एग्जाम में पूछे जाते हैं गाइस, और हमने सारे कॉन्सेप्टों को सॉल्व किया है, ठीक है। अब मैं आज आपको कुछ एक नया टाइप का कॉन्सेप्ट बताऊँगी जो इससे पहले मैंने आपको कभी बताया ही नहीं है, है ना, और वो एग्जाम में आ जाता है आपके पास। तो एक क्वेश्चन और ऐसा है जो आपको मैंने कभी बताया नहीं, और अगर आपके पास आ जाता है तो आप फिर कंफ्यूज हो जाते हैं कि मैम ने तो ये क्वेश्चन बताया ही नहीं था हमें, तो कैसे आ गया। तो चलिए उस क्वेश्चन को देख लेते हैं। और मैं जो चीज़ें आपको बता रही हूँ ये होम मैट्रिक्स से बनाया हुआ है गाइस, ये आपको किसी बुक में नहीं मिलेगी, आप ढूंढ लीजिएगा, किसी भी बुक में नहीं मिलेगी। इसके पीछे बहुत मेहनत है, मैं बहुत सी बुकों से एनालाइज करती हूँ, उसके बाद ही आप लोगों को पढ़ाती हूँ। ये बात मैं पहले ही बता चुकी हूँ कि कम से कम दस से बारह बुकों से मैं एनालाइज करने के बाद ही आप लोगों के लिए ज़्यादा से ज़्यादा शॉर्ट ट्रिक और एग्ज़ाम के पैटर्न पूरे सर्च कर करके लेके आती हूँ किस पैटर्न के क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं, ठीक है। चलिए टाइम वेस्ट बिल्कुल नहीं करेंगे और आज हम चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ कि अब अगर आपको ऐसा क्वेश्चन मिल जाता है कहीं पर भी, है ना, तो अब क्या करेंगे आप। अब आप सोचेंगे यार मैम ने तो ऐसा क्वेश्चन हमें करवाई नहीं है और अब ये क्वेश्चन आ गया है, तो अब हम कैसे करेंगे। तो हमने वही पुराने ट्रिक रहेगा, मैंने आपको बताया है कि हेल्पिंग वर्ब जो भी रहेगी, है ना, ये जैसे could have है तो could have copy हो जाएगी। आपको यहाँ पे चार ऑप्शन दिए रहेंगे कॉम्पिटिटिव एग्जाम में बने हुए, है ना। यहाँ मैंने चार ऑप्शन नहीं लिखा है लेकिन आपको चार लिखे रहेंगे यहाँ। तो अब आपको क्या करना है, could have से could have को मैच करना है, ठीक है। मैंने ये ट्रिक आपको बता चुका है, सिर्फ यही है एक्टिव पैसिव वॉइस में बस, और कुछ भी नहीं है। तो चलिए देख लेते हैं हम इसको कि अब हम क्या करते हैं, कुछ भी याद नहीं करते, कुछ भी रट्टा नहीं मारते हैं हम लोग, ठीक है। सिर्फ हमें क्या करना है, पीछे वाला आगे आता है, आगे वाला पीछे जाता है। हेल्पिंग वर्ब जो रहती है वो सेम रहती ही है, और हमें ये देखना है कि मेन वर्ब की कौन सी फॉर्म लगी है। मेन वर्ब की यदि थर्ड फॉर्म लगी है तो हम लोग बीन लगा देते हैं, I N G लगा है तो बी इंग लगा देते हैं, बी के साथ I N G, और फर्स्ट फॉर्म है तो बी लगा देते हैं, बस इतना याद रखना है, ठीक है। तो देखा हमने ही का, यहाँ हिम था गाइस, यहाँ ही हो गया। Could could चलो कॉपी हो जाओ, है कॉपी कर लिया हम लोगों ने, क्योंकि अब हमें पता है कि ये कौन सी फॉर्म है वर्ब की। हैज़ have के साथ हमेशा वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है, ठीक है, और हेड के साथ भी थर्ड फॉर्म आती है गाइस। तो ये क्योंकि वर्ब की थर्ड फॉर्म थी तो थर्ड फॉर्म के कारण हमने बीन लगाया, ये हम पहले बात कर चुके हैं, और थर्ड फॉर्म की थर्ड फॉर्म आ जाएगी और बाय और आई का मी हो जाएगा ना। ऐसे आप लोगों को क्वेश्चन सॉल्व करना है, हमें रटना नहीं, बिल्कुल स्मार्ट तरीके से इंग्लिश सीखेंगे तो बहुत आसानी से हमें समझ में आ जाएगी, है ना। ऐसा ज़रूरी नहीं है कि बहुत अच्छा सेटअप बॉक्स है हमारे पास या बहुत अच्छे अच्छा आ, सब वो है सिस्टम हमारे पास या प्रोजेक्टर से हम पढ़ रहे हैं तो ही हमें अच्छा कंटेंट मिलेगा, लेकिन ऐसा ज़रूरी नहीं है ना।
मैं आपको बोर्ड में भी वो कंटेंट अवेलेबल कराऊंगी जो आप लोगों को प्रोजेक्टर के माध्यम से अवेलेबल नहीं होगा। मैं वो सारे कॉन्सेप्ट करवाऊंगी जो प्रीवियस ईयर एग्जाम में पूछे हुए हैं, चाहे वो वॉइस है, टेंस है, नरेशंस मिलेंगे हमारे, है ना, आर्टिकल्स, प्रीपोजिशन है। अभी हम लोग फिक्स प्रीपोजिशन की बात करेंगे बाद में, है ना, क्लॉसेस की बात करेंगे, प्रोनाउन की, पंक्चुएशन की, grammar का हर एक एक टॉपिक को हम लोग कवर करेंगे। तो चलिए अभी मैं आज आपको कुछ ऐसी चीज़ बता रही हूँ जो मैंने पिछली क्लास में बताई नहीं और वो एग्जाम में आती है हमेशा, है ना। तो चलिए देख लेते हैं उसको। अब ये क्वेश्चन भी एग्जाम में ऐसा बहुत आता है ना, ये क्वेश्चन एग्जाम में दिया और आप लोग सोचते हैं कि बहुत आसान क्वेश्चन है। चलिए मैं भी आपसे पूछती हूँ कि राम मैरिड सीता, ठीक है ना, तो राम ने सीता के साथ शादी किया, ठीक है ना। तो अब आप बोलोगे कि हाँ वो तो पता है सभी को, हम तो बहुत आसानी से इसका आंसर दे देंगे, इसके साथ तो विथ आ जाएगा, है ना, क्योंकि राम जी ने ही तो सीता जी के साथ शादी की थी, है ना। तो अब हम यहीं फंस जाते हैं, है ना। कुछ ऐसी भी वर्ब होती हैं जिनके साथ में कुछ भी नहीं आता है गाइस, है ना, और वो कुछ और ही वर्ब को लेती हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हम फिर से फंस गए, ठीक है। अगर आपने हिंदी किया तो फंसेंगे, ठीक है। हिंदी हमें किसी भी सेंटेंस की बिल्कुल नहीं करना है। क्या होता है, कई लोग यदि कहीं पर भी में लिखा देख लेते हैं तो वहाँ इन लगा देते हैं। जैसे हम कोई भी एग्जाम्पल लेंगे तो मे के साथ इन तो लगाते हैं, लेकिन कुछ ऐसे भी सेंटेंस होते हैं जिनके हिंदी करो तो पूरा गलत हो जाता है, ठीक है। तो देखिए हमने राम मैरिड सीता, आपने बहुत स्मार्ट तरीके से ऐसा क्वेश्चन आया एग्जाम में, अपने स्मार्टनेस दिखाया और बोला कि यार विथ आ जाएगा, राम ने तो सीता के साथ शादी किया था, ठीक है। तो विथ आया तो बिल्कुल गलत है, विथ नहीं आएगा, इसके साथ आएगा नन। अब देखते हैं नन कैसे आया इसके साथ, है ना। ना ही विथ आएगा, ना टू आएगा, ना ही एट आएगा, इसके साथ नन ऑफ दिस आएगा। और अब कैसे आएगा वो भी हम देखते हैं इसके साथ, ठीक है। एक एग्जाम्पल के माध्यम से आप लोगों को समझाती हूँ। जैसे हम बचपने में एक क्वेश्चन पढ़ते थे, ठीक है ना, कि राम किल्ड रावण, ठीक है। तो यहाँ पे एक सब्जेक्ट था हमारा, एक वर्ब थी और यहाँ एक ऑब्जेक्ट था, ठीक है ना। वैसे ही हमारे पास यहाँ भी एक सब्जेक्ट है, यहाँ भी एक वर्ब है और यहाँ पे भी एक ऑब्जेक्ट है, ठीक है। आया था, हम उस चीज़ के बारे में बात करेंगे, ओके। तो हमने देखा गाइस कि यहाँ पे राम मैरिड सीता था, एक सब्जेक्ट, एक ऑब्जेक्ट था और एक वर्ब थी। उसी प्रकार यहाँ भी, यहाँ भी राम किल्ड रावण में एक सब्जेक्ट, एक वर्ब और एक ऑब्जेक्ट था, ठीक है ना। तो अब क्या हमने यहाँ पे कोई प्रीपोजिशन लगाया था? क्या हमने यहाँ विथ लगाया? क्या यहाँ टू लगाया? क्या यहाँ कहीं एट लगी हुई है? नहीं लगी हुई है ना। क्यों नहीं लगी हुई है? क्योंकि यहाँ भी सेकेंड फॉर्म है जब, और यहाँ भी सेकेंड फॉर्म है, मतलब कंडीशन सेम है। यहाँ भी राम था, यहाँ भी सेकेंड फॉर्म थी, यहाँ भी सेकेंड फॉर्म थी, यहाँ सीता थी तो यहाँ रावण है। लेकिन जब हमने यहाँ पे कोई प्रीपोजिशन का प्रयोग नहीं किया है तो फिर हम यहाँ क्यों करेंगे प्रीपोजिशन का प्रयोग, ठीक है। यहाँ भी तो सेकेंड फॉर्म ही है। तो ये इस टाइप के यदि आपको कॉन्सेप्ट आते हैं एग्जाम में तो आप राम किल रावण का देख लीजिएगा। यदि इनके साथ में सेकेंड फॉर्म और ये इस टाइप का दिया है तो इनके साथ में आपको कोई भी वर्ब लगाने की ज़रूरत नहीं है ना। देखिए यहाँ पे भी कोई भी नहीं आया है। क्या हम ऐसा बोल दें कि राम विथ किल्ड रावण, क्या हम ये बोल सकते हैं राम टू किल्ड रावण, या हम ये बोल सकते हैं राम किल्ड एट रावण, है ना। ऐसा कुछ मैच हो रहा है कि इसमें नहीं हो रहा है, तो फिर यहाँ पर भी वही कॉन्सेप्ट लागू होगा, है ना। तो देखते हैं हम और अगले, तो आप हमेशा ये चीज़ को याद रखिएगा, यदि आपके पास ये क्वेश्चन आता है, ये ये क्वेश्चन, और ये एग्जाम में बहुत पूछता है ये क्वेश्चन, क्योंकि इसमें बच्चे बहुत कन्फ्यूजन होते हैं, वो देखते हैं सेकेंड फॉर्म और सेकेंड फॉर्म के हिसाब से यहाँ कुछ भी सेलेक्ट कर देते हैं उन लोग, है ना, या नॉर्मली। लेकिन जब इस सेंटेंस का लॉजिक ये था तो ये भी तो वही सेंटेंस है, तो इसका भी लॉजिक वही है, है ना। इसलिए आपको इस चीज़ को हमेशा याद रखना है और यहाँ हमारा ये राइट आंसर हो जाएगा नन, ठीक है। अब देखते हैं और अगला कॉन्सेप्ट को। अभी तक जो लोग विथ लगा के आ रहे थे लेकिन वो अब नहीं लगाएंगे, है ना, क्योंकि जो लोग अपने साथ नहीं पढ़ रहे हैं वो भी अब करेक्ट आंसर लगाएंगे। अब मैं अब ये क्वेश्चन देखते हैं हम लोग, ठीक है। सीता वॉज मैरिड ब्लैंक दिया है और राम दिया है, ठीक है ना। तो अब आप सोचेंगे कि अब मैं पूछती हूँ आपसे कि अब इसमें क्या आएगा। टू दिया है ऑप्शन में, बाय दिया है, विथ दिया है और नन दिया है, ठीक है ना। तो अब आप सोचेंगे कि अब अच्छा, अब हमारे दिमाग में आ गई बात कि अब तो ना यहाँ पे विथ आ जाएगा, है ना, लेकिन विथ नहीं आएगा गाइज, है ना। क्यों नहीं आएगा देखते हैं, उसका भी राज है ना कि विथ नहीं आने, अब इसके साथ आएगा टू, है ना। आप यहीं तो आगे फंस जाते हैं क्योंकि आप लोगों को ये चीज़ें कहीं पर भी नहीं पता है और आपने कहीं भी इस चीज़ को नहीं पढ़ा है, इसीलिए, ठीक है। लेकिन इसका भी कॉन्सेप्ट ये है कि इसमें अब विथ नहीं आएगा, Sita was married with Ram कर देंगे क्या? बिल्कुल नहीं करेंगे, है ना। अब इसका कॉन्सेप्ट ये क्या है वो भी देख लेते हैं हम लोग, है ना। इसमें टू आएगा लेकिन विथ नहीं आएगा, ठीक है ना। देखते हैं, ये क्वेश्चन था, है ना। तो ये क्वेश्चन कैसे बना हुआ था हम देखेंगे। राम मैरिड सीता, है ना, ये हमारा एक्टिव का सेंटेंस था और ये हमारा पैसिव का, लेकिन हमें डायरेक्ट पैसिव का सेंटेंस दे दिया था तो हम लोग नहीं समझ पाए, है ना। देखिए वही लॉजिक है ना, पीछे वाला फिर से यहाँ चले गया आगे, है ना। राम मैरिड तो मैरिड, सीता तो सीता, क्योंकि ये सेकंड फॉर्म थी यहाँ मैरिड, इसीलिए हमने यहाँ पे वॉज लिखा था, ठीक है ना। वॉज वर के साथ थर्ड फॉर्म बनती है ना हमारी पैसिव वॉइस, इसलिए वॉज मैरिड हुआ था इसमें, है ना। तो अब आप सोच रहे होंगे कि यहाँ पर भी विथ नहीं आया, यहाँ पर भी विथ नहीं आया और ना ही यहाँ पे बाय भी नहीं आया, क्योंकि पैसिव वॉइस में तो बाय का प्रयोग करते हैं ना। तो मैम क्या यहाँ बाय लगाना भूल गई है? बिल्कुल नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं हुआ है। उसका भी मैं आपको कॉन्सेप्ट बना बता रही हूँ, बस आप पेशेंस बना के रखिए बस, ओके। तो अब यहाँ पर तो हमें पता था ना कि पैसिव वॉइस में तो बाय आता है, तो चलो यहाँ तो बाय आना चाहिए था ना, पैसिव वॉइस था तो, तो नहीं आता है ना।
मैं अपने मन से नहीं बता रही हूँ, बहुत एकदम स्टैंडर्ड लेवल की आपको ट्रिक बता रही हूँ, बहुत हाई लेवल का तो नहीं है, लेकिन वो सारी चीज़ें हम लोग कवर कर रहे हैं जो एग्जाम में पूछी हुई हैं, और ये इन कॉन्सेप्टों से भी बहुत ज़्यादा एक्टिव पैसिव के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। पिछले तो बहुत कम पूछे जाते हैं, जो हम राम खाना खाता है, राम वह गाना गाता है, क्या वह गाना गाती है ना, इस टाइप से जो हम वॉइस में आता है, ये तो कंपटीशन पे आता नहीं, लेकिन इस लेवल पे कुछ नया ही पूछा जाता है, ठीक है ना। तो देखते हैं हम इसमें कि यहाँ पर भी मैरिड के साथ विथ नहीं आया गाइस, और यहाँ पर भी मैरिड के साथ ना विथ आया और ना बाय आया, कुछ भी नहीं आया, और ये टू क्यों आ गया यहाँ पे, है ना। तो ये होती है हमारी वर्ब, और वर्ब के साथ में कभी भी प्रीपोजिशन का प्रयोग नहीं किया जाता है ना। देखिए हमारी टू भी प्रीपोजिशन है, बाय भी प्रीपोजिशन है, और विथ भी हमारी एक प्रीपोजिशन है, ठीक है। और कभी भी किसी भी वर्ब के साथ, वर्ब ही है ना क्रिया, क्रिया मैरिड शादी करने की क्रिया हो रही है, और किसी भी क्रिया के साथ में आपको प्रीपोजिशन का प्रयोग नहीं करना है, ठीक है ना। तो आप लोग इस पॉइंट को नोट डाउन कर सकते हैं, और मैं जो चीज़ बता रही हूँ आप हर एक चीज़ को नोट करिए और उस पर गौर करिए और देखिए आप, अगर आपको यकीन ना हो तो पिछले प्रीवियस ईयर में इस टाइप की चीज़ें आई हुई हैं या नहीं है, ठीक है ना। तो देखते हैं हम इसके पीछे का लॉजिक कि ऐसी और कौन-कौन सी वर्ब होंगी जिनके साथ में हमें बाय नहीं लगाना है और फिक्स प्रीपोजिशंस है कुछ, है ना। देखते हैं कौन-कौन सी वर्ब है फिक्स हैं। तो, तो आपको इस चीज़ को याद रखना है कि यदि सेंटेंस में कभी भी मैरिड आता है तो मैरिड के साथ में हमेशा टू आएगा, इसका आंसर टू था, मैरिड टू राम, ठीक है। उसी प्रकार यदि सेंटेंस में नो लिखा आता है, ठीक है ना, तो नोन का आ जाएगा हमारे पास में टू को लेती है, ये भी बाय को नहीं लेती है ना। एक ये वर्ब नो हमेशा देखना आपकी इसके साथ हमेशा टू आएगा, बाय नहीं आएगा। मैरिड के साथ भी टू आएगा, बाय नहीं आएगा। और एक वर्ब होती है सरप्राइज्ड, तो सरप्राइज्ड के साथ में कभी भी टू या फिर बाय नहीं आएगा, विथ भी नहीं आएगा, इसके साथ में एट आएगा, है ना। ये बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है गाइस, और फ्री में आपको यूट्यूब पर तो कहीं भी ये कंटेंट नहीं होगा, क्योंकि इस चीज़ को बनाने से पहले बहुत मेहनत लगती है, क्योंकि ये होममेड चीज़ें हैं ना, और हम नए नए कॉन्सेप्ट ही लेकर आते हैं इसमें। देखते हैं हम कुछ और आगे क्या है। एक और क्वेश्चन देखिएगा इसका, है ना। अभी हमने मैरिड वाला क्वेश्चन दिखा था, देखा था, अब हम लोग नो वाला क्वेश्चन देखते हैं ना, क्योंकि हम सभी टाइप के क्वेश्चन करवा देंगे तो आप लोगों को थोड़ा सा डाउट कम हो जाएगा। और यदि आपको जब भी ऐसे क्वेश्चन आते हैं तो आप हमेशा वहाँ पे अभी मैंने जो आपको बताया वही वर्ब को सेलेक्ट करना है, ठीक है ना। अगर आपके पास जीवन में कभी भी ऐसा क्वेश्चन आता है I know him, ठीक है ना, तो आपको क्या करना है कि इसका पैसिव बनाना, ये एक्टिव में है, इसका पैसिव बनाना है। जो नो है ना वो हमारे वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है, ठीक है ना।
तो वही ही का यहाँ हिम दिया है तो यहाँ सामने आएगा आगे का पीछे, पीछे का आगे होता है, ये तो हम बात कर ही चुके हैं पहले, है ना। तो हिम का हो जाएगा गाइज ही, ठीक है, क्योंकि वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है और फर्स्ट फॉर्म की पैसिव वॉइस मैंने आपको शुरू में ही बता दिया था कि is am are third form होती है और सेकंड फॉर्म की वॉज वर थर्ड फॉर्म होती है, ठीक है। तो is am are third form आएगा इसमें, ठीक है। तो उसमें से हम देखेंगे कि ही सिंगुलर है, इसीलिए यहाँ पर इज़ आया है, इसके साथ थर्ड फॉर्म आई है, ठीक है ना। अब बात आती है नो की, तो हमें पता है कि नो के साथ कभी भी ना तो एट आता है, ना बाय आता है, ना ही विथ आता है। नो के साथ हमेशा टू आता है, अभी मैंने आपको बताया था, ठीक है ना। नो के साथ और मैरिड के साथ में हमेशा टू का प्रयोग किया जाता है और आई का मी हो जाएगा, इस टाइप से ये कॉन्सेप्ट होता है। लेकिन आपको कभी भी राम किल्ड रावण या राम मैरिड सीता लिखा हुआ आता है तो उस कंडीशन में आपको कुछ भी नहीं लगाना है। यदि उसका पैसिव बना के आता है कि Ram was married to Sita होता है, ठीक है ना, लेकिन राम मैरिड टू सीता नहीं होता है, राम मैरिड सीता और Ram was married to Sita होता है, क्योंकि पैसिव बनेगा तो ही उस कंडीशन में टू लगेगा। यहाँ पे हमने लगाया क्या कहीं I know to him, ऐसा कहीं दिख रहा है हमें? जब हमने पैसिव लगाया तभी हमने इसके साथ में टू लगाया था, है ना। उसी प्रकार पैसिव में लगेगा, एक्टिव में नहीं लगेगा। जैसे राम किल्ड रावण होता है तो उसके साथ भी कुछ नहीं होता, लेकिन जब हम उसका पैसिव बनाते हैं तो Ram killed, Ram was killed Ravan होता है, ठीक है ना। और बाय तो कुछ वर्ब ऐसी होती है जिनमें सभी में बाय आता है, लेकिन ये कुछ ऐसी वर्ब होती हैं यूनिक टाइप की जिनके साथ में नहीं आता। मैरिड के साथ टू, नॉन के साथ टू और सरप्राइज के साथ एट आता है। इस चीज़ को आपको हमेशा याद रखना है। अब हम लोग Imperative Sentence की बात करेंगे, ठीक है ना। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है और यहाँ से भी एग्जाम में क्वेश्चन बहुत ज़्यादा बनते हैं गाइस, है ना। तो देखते हैं हम Imperative Sentence के बारे में। अब हम बात करेंगे Imperative Sentence के बारे में, है ना, कि Imperative Sentence होता क्या है और यहाँ से भी बहुत ज़्यादा क्वेश्चन बनते हैं एग्जाम में गाइस, है ना। तो अब हम लोग देखते हैं ये तीन प्रकार के होते हैं, एक ऑर्डर, एक रिक्वेस्ट और एक एडवाइस वाला होता है, ठीक है ना। तो ऑर्डर में हम किसी को ऑर्डर देंगे, रिक्वेस्ट में हम किसी से रिक्वेस्ट करेंगे और एडवाइस में हम किसी को एडवाइस देंगे। उस टाइप के क्वेश्चन से आप इनकी पहचान कर सकते हैं, ठीक है। तो देखते हैं ऑर्डर में, तो हम किसी को बोलते हैं ओपन the door, मतलब दरवाजे को खोलो, किसी को ऑर्डर दिया ना हमने, तो ये क्या हुआ, ओपन the door. अब हमें इसकी पैसिव वॉइस बनाना है, ठीक है ना। ये हमें एक्टिव में दिया है और अब हमें इसका पैसिव बनाना है, ठीक है। <clears throat> तो हम क्या करेंगे, कुछ भी नहीं करेंगे, बस इसके साथ इस टाइप के जब भी हमें सेंटेंस मिलते हैं तो उनके साथ हम सिर्फ लेट को लगाएंगे, बस हो गया। लेट हमने कहीं से नहीं लाए, अपने घर से लेके आ गए हैं लेट, है ना, घर से लेके आए लेट को हम, लेट इसके साथ आएगा ही, है ना। जो भी ऑर्डर वाले सेंटेंस होते हैं उनके साथ सभी के साथ शुरू में लेट आता है, ठीक है। रिक्वेस्ट है तो रिक्वेस्ट आ जाएगा, और एडवाइस है तो एडवाइस आ जाएगा, ठीक है।
क्योंकि Imperative Sentence है और ऑर्डर वाला सेंटेंस है तो इन सभी के साथ हम let ka prayog करेंगे, ठीक है। तो यहाँ देखा हमने लेट को लाए, लेट को हमने अपने घर से लेके आए। फिर हम पैसिव बनाने के लिए क्या करते हैं, ऑब्जेक्ट को सामने लाते हैं, तो ऑब्जेक्ट को हमने सामने लाया। अब आप सोच रहे होंगे कि मैम आप यहाँ पे बी, बी के बाद जगह आप बीन भी तो लगा सकते थे, बी इंग भी तो लगा सकते थे, तो आपने यहाँ पे बी ही क्यों लगाया? तो हमने बी इसीलिए लगाया क्योंकि वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है ओपन, है ना, और फर्स्ट फॉर्म का बी होता है, सेकंड फॉर्म, यदि आप लोगों को यहाँ पे थर्ड फॉर्म दी रहती ओपन, तो ओपन का बीन हो जाता है ना, या I N G वाली वर्ब रहती तो बीइंग हो जाता है। लेकिन हमें पता है कि बी के साथ हमेशा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ आता है, तो हमने बी लगाया और ओपन की थर्ड फॉर्म होती है ओपनड, क्योंकि हमेशा पैसिव वॉइस में वर्ब की थर्ड फॉर्म जाती है, है ना। एक और क्वेश्चन देख लें, बिल्कुल देख लेते हैं। क्लीन द रूम, अब आप बना के बताओ इसे, आप बोलेंगे मैम कि ऐसी छोटी बात कर रहे हैं हम, ये तो हम आसानी से बना लेंगे। लेट को हमने ला लिया अपने घर से उठा के, the room हमारा ऑब्जेक्ट था तो हमने the room को हमने ले लिया, ठीक है ना, क्योंकि क्लीन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है, ठीक है ना, ये भी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म थी और ये भी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है, तो हमने लगाया बी और हमने वर्ब की थर्ड फॉर्म चाहिए ही ना हमें, क्योंकि इसकी पैसिव वॉइस ही होती है ना, फर्स्ट फॉर्म की बी, बी तो आना ही आना है और थर्ड फॉर्म तो सभी में आएगी, तो फर्स्ट फॉर्म का होता है थर्ड फॉर्म और थर्ड फॉर्म हो गई हमारी क्लीन, ठीक है ना। एक आध और क्वेश्चन देख लेते हैं, चलिए इसका अगला है शट द डोर, ठीक है ना। तो अब हम देखेंगे लेट को हम अपने घर से लेके आए, लेट लगा दिया हमने, the door था, the door की जगह the door हो गया, क्योंकि ऑब्जेक्ट हमारा आगे का पीछे, पीछे का आगे जाता है इसमें भी। तो हमने देखा लेट तो हम लगाएंगे ही, क्योंकि शट द डोर, डोर बंद करने की बात हो रही, किसी को हम ऑर्डर दे रहे हैं, ठीक है ना। तो हमने बोला द डोर, क्योंकि शट वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है, तो यहाँ हमने देखा फर्स्ट फॉर्म का बी हो गया और शट की थर्ड फॉर्म, शट ही होती शट शटा शट है ना, शट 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 होता है इसका, ठीक है। तो इसकी थर्ड फॉर्म भी शट हो जाएगी। तो ये तो हुई है हमारे ऑर्डर वाले सेंटेंस, है ना। अब हम देखते हैं इसके कुछ रिक्वेस्ट वाले सेंटेंसों को। अब हम लोग देखते हैं सेकंड नंबर के कुछ रिक्वेस्ट वाले क्वेश्चंस होते हैं ना। तो अब रिक्वेस्ट वाले क्वेश्चन कैसे समझ में आएंगे हमें, तो उनके शुरुआत में हमेशा लिखा रहेगा गाइस प्लीज़, ठीक है ना। प्लीज़ या काइंडली से आप इसे पहचान सकते हैं कि ये है हमारे रिक्वेस्ट वाले सेंटेंस। अभी हमने देखा था ओपन द डोर, सिर्फ ऑर्डर दे रहे थे हम लोग, है ना, तो उनको हम ऑर्डर वाले सेंटेंस में ले रहे थे और वहाँ पे हम लोग ऑर्डर के साथ में लेट लगा रहे थे। लेकिन हम यहाँ देखेंगे रिक्वेस्ट वाला सेंटेंस है हमारा और प्लीज़ ओपन द डोर, शुरू में ही प्लीज़ किसी से रिक्वेस्ट किया जाएगा, है ना। प्लीज़ प्लीज़ हम लोग बोलते हैं ना, प्लीज़ हमारा ये काम कर दो, प्लीज़ हमारा वो काम कर दो, है ना। तो ये होता है प्लीज़। तो अब इनके सेंटेंस कैसे बनेंगे वो हम देखते हैं ना, कि इस टाइप के प्लीज़ वाले जो सेंटेंस होते हैं हमारे रिक्वेस्ट वाले, तो इनका पैसिव वॉइस कैसे बनेगा।
रिक्वेस्ट वाले सेंटेंसों में प्लीज़ से शुरुआत होती है, ये तो हम देख ही चुके हैं ना। तो अब हम देखेंगे प्लीज़ ओपन द डोर, ठीक है। अब हम इसका पैसिव वॉइस कैसे बनाएंगे, ये एक्टिव है और अब हम इसका पैसिव वॉइस बना रहे हैं, ठीक है ना। तो यू आर रिक्वेस्टेड टू, यहीं पे आपकी पैसिव वॉइस बन चुकी है ना। रिक्वेस्ट के साथ भी टू का प्रयोग किया जाता है, बाय का प्रयोग नहीं किया जाता, ओके। तो यू आर रिक्वेस्टेड, यही हमारी पैसिव वॉइस बन चुकी है, यू आर रिक्वेस्टेड, ठीक है। जैसे हम लोग ऑर्डर वाले सेंटेंसों में लेट लगा रहे थे, वैसे ही प्लीज़ के साथ हम लोग यू आर रिक्वेस्टेड लगाएंगे, ओके। तो हमने देखा यू आर रिक्वेस्टेड टू और हमने लिख लिया यहाँ पे ओपन द डोर। अब हमें प्लीज़ प्लीज़ लिखने की ज़रूरत नहीं, हमने प्लीज़ की जगह पर ही यू आर रिक्वेस्टेड लिखा है, ठीक है ना। तो you are requested to open the door, okay. Next sentence देखते हैं, प्लीज टेक दिस मेडिसिन, है ना। तो इसमें भी हम क्या करेंगे, यू आर रिक्वेस्टेड टू, ठीक है। प्लीज़ की जगह हमने ये लिखा, पैसिव वॉइस बन गई है हमारी यहीं पे। तो you are requested to take this medicine, तो ये यहाँ तक हमारी पैसिव वॉइस बन चुकी है। और जैसे हम लोग नो के साथ में टू लगा रहे थे, है ना, मेरिट के साथ टू लगा रहे थे, वैसे रिक्वेस्ट के साथ भी टू आएगा, यहाँ भी रिक्वेस्ट के साथ में भी टू ही आता है, ठीक है। तो you are requested to take this medicine, ठीक है। तो ये इस टाइप से होते हैं रिक्वेस्ट वाले सेंटेंस। अब हम एडवाइस वाले सेंटेंस भी देख लेते हैं इसके। अब हम देखते हैं एडवाइस वाले सेंटेंस, है ना। एडवाइस में वर्क हार्ड टू सक्सीड, हम किसी को एडवाइस देते हैं कि तुम्हें कड़ी मेहनत करनी चाहिए, ठीक है। ये हो गया एडवाइस, ठीक है। तो अब हम इसका पैसिव वॉइस कैसे बनाएंगे, यू आर एडवाइस्ड टू, ठीक है ना। ये यही इसका पैसिव बन चुका है। यहाँ भी देखिए हमने एडवाइस्ड के साथ भी टू आता है, ठीक है। जैसे मेरिट के साथ में टू आ रहा था, अभी हमने देखा था, ठीक है ना। इससे पहले लेट वाले सेंटेंस में भी हमने देखा था कि इसमें भी क्या हो रहा था, टू का प्रयोग करते थे हम लोग, है ना। उसी प्रकार हम लोग देखेंगे रिक्वेस्ट के साथ भी हम लोग टू का प्रयोग कर रहे थे, लेट में नहीं कर रहे थे, सॉरी। हम क्या कर रहे थे अभी यहाँ नोन के साथ में भी टू का प्रयोग कर रहे थे, है ना। मेरिट के साथ टू का प्रयोग हो रहा था, वैसे ही हम रिक्वेस्ट के साथ भी टू का प्रयोग कर रहे थे और एडवाइस के साथ भी हम यहाँ पे टू का प्रयोग करेंगे। तो यही हमारी पैसिव वॉइस बन चुकी है, यू आर रिक्वेस्टेड टू, ठीक है ना। और अब हम क्या करेंगे, वर्क हार्ड टू सक्सीड, हम यहाँ पे सेम लिख देंगे उसको, ठीक है ना। ये हमारी पैसिव वॉइस बन चुकी है इसकी। और जितनी भी आपको Imperative Sentence की पैसिव वॉइस अब जब भी बनाएंगे तो वो सारी वर्ब से ही शुरू होती हैं। वर्ब से मतलब जैसे ओपन द डोर, ठीक है, ये भी एक वर्ब हो गई है ना। शट द डोर, ये भी एक वर्ब हो गई। टेक दिस मेडिसिन, ये भी एक वर्ब। टेक टेक तो एक वर्ब हो गई ना, लेना। वैसे ही work hard to succeed, work भी एक वर्ब ही है हमारी, है ना, क्रिया ही है काम करने की। तो सारे Imperative सेंटेंसों की शुरुआत हमेशा वर्ब से शुरू होती है, इससे भी हम पहचान कर सकते हैं। और यदि वर्क हार्ड टू सक्सीड लिखा है तो हम इससे पहचान कर सकते हैं कि हमारा एडवाइस वाला सेंटेंस है। चलिए और इसके एक दो एग्जाम्पल देख लेते हैं।
अब हम देखते हैं कुछ बाय हुम वाले कॉन्सेप्ट है ना, कि बाय हुम वाले भी, ये भी एग्जाम में बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं ये क्वेश्चन। तो इनकी शुरुआत हु से होती है, ठीक है ना, हु क्वेश्चन मार्क से, ये क्वेश्चन करते हुए शुरू होते हैं, हु रोट दिस लेटर, और लास्ट में इनके सभी के क्वेश्चन मार्क लगा होता है गाइस, है ना। तो हम इसका कैसे बनेंगे, जहाँ हु रहता है उसकी जगह हमें बाय हुम करना है। वर्ब की सेकेंड फॉर्म है रोट, तो हमें यहाँ पे वर्ब की सेकेंड फॉर्म का पैसिव बनता है वॉज, वॉज वर, ठीक है ना, तो वॉज वर लिखेंगे। अब हमें पता है दिस लेटर, दिस लेटर हमारा ऑब्जेक्ट था तो हमने ऑब्जेक्ट को लिखा, और वर्ब की, ये रोट वर्ब की सेकंड फॉर्म थी तो हमने यहाँ पे वर्ब की थर्ड फॉर्म रिटर्न लिख दिया, ठीक है ना, क्योंकि राइट रोट रिटर्न होता है, वर्ब की हमें पैसिव वॉइस में हमेशा वर्ब की थर्ड फॉर्म की जरूरत पड़ती है, ठीक है ना। अगला है बाई, अगला सेंटेंस है हमारा हु ब्रोक द जग, ठीक है, तो वही हु की जगह हमने बाय हुम लिख दिया, ब्रोक वर्ब की सेकेंड फॉर्म थी वॉज लिख दिया, ऑब्जेक्ट को हमने सामने लाया द जग, और ब्रोक की जगह हमने क्या किया, ब्रोक की थर्ड फॉर्म ब्रोकन होती है, ठीक है ना। इस टाइप से कुछ सेंटेंसेस होते हैं हमारे। ठीक है गाइस, आज की क्लास को हम लोग यहीं ओवर करते हैं। अब हम मिलते हैं और नए कॉन्सेप्ट के साथ अगली क्लास में। Thanks for watching this video. मिलते हैं हम अगली क्लास में, बने रहिए और वीडियो को प्लीज़ स्किप कर करके मत देखिएगा, ओके, पूरी पूरी क्लास देखिए, बहुत इंपॉर्टेंट थी आज की हमारी क्लास। चलो मिलते हैं अगली क्लास में।